कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में R&T Medical College की कोरोना लेब में लगातार भढ़ते दबाव को देखते हुए अब नीजी अस्पताल उदायपूर के जितने भी हैं वह भी आगे आने लगे हैं और मांग करने लगे हैं कि कोरोना के जो टेस्ट हैं वह नीजी अस्पतालों की ल प्रसाशन को उठाना चाहिए इस वक्त हमारे साथ पैसिफिक मेडिकल कॉलेज के चैर मैं राहुल जी अगरवाल है हम उनसे जानेंगी कि अगर यह स्विक्रिती मेडियों नीजी होस्पिटल्स को मिलती है तो किस तरह का फायदा आम जंता के लिए भी हो सकता है किस तरह का द से लड़ रहे हैं आज आपको जानके हर्स होगा कि उद्यपूर में चे मेडिकल को लेज है और उद्यपूर में 800 आदमी उद्यपूर की पोपुलेशन के हिसाब से 800 आदमी पर एक डॉक्टर है जो दुनिया में भी नहीं है अमेरिका जैसे देश में भी एक हजार आदमी जैसे लगा के पांच लोगो कवर कर रहा है अब जैसे कि उद्यपूर में आपको पता है जिसे चे अच्छे मेडिकल को लेज प्राइट मेडिकल को लेज है अब करोणा की जाथ के वल आरंटी मेडिकल को लेज में उड़ेज से पूरे संभाग में संभाग की जाँ जवावने से वहां पर दवाब हो जाता है अभी दो तीन दिन चार दिन पहले वहां पर कोई पोजिटिव निकल गया दो तीन दिन वह बंद रगी अब इससे क्या हो रहा है कि जो हमारे प्रावेट होस्पिटलों में जो पेसेंट आते क्योंकि वह अगर उसको पोजिटिव हो गया तो दस जने कोरेंटेन हो जाएंगे या दस जनों की जान जोखिम में पर जाएगी तो आज सबसे ज़्यदा परिशान हो कोन हो रही है घरवती महिल आए अब अगर सरकार उदेपुर में पांच प्रावेट चे प्रावेट में इतनी सारी अच्छी अच्छी लेप से जहां पर नॉम्स को फोलो करते हुए एक यह दो सेंटर जिसका रेट फिक्स करें सब्सक्राइब करें कि अजार उपे सज़दा नहीं ले सकते हो या आपको सोचल रिस्पंसिबिटी के हिसाब से सी एसार के साब से कोस्ट करना है यह तो उससे क्या होगा जो प्लान सर्जरी है जो अब दूसरी जो किड्नी के गंबीर रोगी होते हैं इनको हर दूसरे या तीसरे दिन डाइलेसिस करानी पड़ता है आज की तारिक में किड्नी के रोगी इतने दुखी हो रहे हैं कि कोई भी टेक्निशन उनको आथ लगने के कोई भी डोक्रों को आत लगने के लिए तैयार नी और अगर एक आदमी पास सरकेल या छे सरकेल चूकता तो उसकी मृती हो जाती है तो करोना से जितने आदमी नहीं मरेंगे उस सुर्दों के कुणे जधा यह दूसरी भी महने उससे मर जाएंगे तो मैं राजी सरकार से औ अगरे करूँगा कि जल्द से जल्द मतलब immediate effect से उद्यपूर में एक private नीजी जाच की हनुमति दे उसके आपके norm फोलो करें और उसकी rate देखरें मतलब rate टाय होने के बाद rate टाय हो जानी चाहिए सर्ज शुल्क इस कोरोना का जो टेस्ट है वह अगर नीजी ऑस्पिटलों को भी दिया जाता है तो नीजी ऑस्पिटल इसे करने के लिए तैयार है मापदंड तैय हो जाए जिस लेब की जो आवशकता है कोरोना लेब टेस्ट के लिए होती है वह मापदंड पर अगर कोरोना लेब खरी उतरती है उनका स्टाफ खरा उतरता है तो निश्चेती पर्मीशन मिलनी चाहिए इससे जो आरेंटी का दबाव है वो भी कम हो और उदैपुर को हम बहुत जल्द कोरोना मुक्त करके शहर को फिर से स्वस्त कर पाएंगे सर उदैपुर न्यूज को समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद और अंतिम सवाल सर आपसे एक और चीज़ पूछना चाहूंगा कि अभी कोरोना जैसी वैश्विक माहमारी के चलते जहां सब तरफ आर्थिक मंदी का भी दोर है ऐसे में कई सारे होस्पिटल्स में जो स्टाफ है उनको वर्क टू हॉम कर दिया गया है कई को आधी सेलेरी पर काम कराया जा रहा है तो अगर लेब्स फिर से शुरू हो जाती है और बिल्कुल तरीके से फिर से हॉस्पिटल सिस्टेमेटिक चाल हो जाते है तो क्या जो लोग वर्क टू हॉम है उनको भी बेनिफिट मिलेगा इसमें जैसा कि मैंने बचाया कि उद्यवपूर राजसान नहीं इंडिया ही नहीं वर्ड का वन अब देगेस्ट मेडिकल हब है अब सरकार की अपने उद्यवपूर वासियों की इसको जिम्हेंदरी इसको बचाए रखना देखो बनाना बहुत मुस्किल है इसको कॉलेप्स करना अरे मिली होती मेरे की पिसेट घियुए लुपश्य वर्मिस्टबॉपर में बड़े-च रॉपए में पलगते करने ने ऋर्भी पर असे य्लाज उद्यवपूर में रुजाद में रुपई में रुपर में 50,000 ने और आपका मालूम में उद्यपूर का लगावा पूरा ग्रामीन उनके बास खाने पीने की पैसे तो उलाज कहां से कराएंगे तो एक तो मैं आपके चनल के माधियम से यह सरकार से हाथ जोड़ के आगरे करता हूं कि जो भी होस्पिटलों के बामासा के पैसे हैं वो इमीडेट इफेक्ट से से पाएंगे वो आदमी को है कि जो आदमी करोना वर करें करोना फाइटर है और वहां से नहीं चल सकती तो अगर सरकार बहुते हैं हमारे सरकार से बाद हुआत ही जो मतलब हमारे अप्रूर्ट से पढ़िएं जो जिनमें करें एंपर निमेटिंगियु इसको छोड़े तो सब करोना को सुन रहे हैं किस तरह से प्रिकोशन रखना चाहिए लोगों को और किस तरह से इस बीमारी से जीतने के लिए हमें अपने बूमी का निवानी जाए एक तो अपने को सोचल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है समय समय पर हाथ दोएं सेनेटाइजर का बहुत ज़्यादा उपयोग नहीं करें क्योंकि एक स्टेडी आया है कि इसको बहुत ज़्यादा उपयोग करने से दो तिन मेने लगाता है और बहुत ज़्यादा उपयोग करने से स्केन कैंसर हो जटा है तो सेनेटाइजर उपयोग म इमने सर से जाना कि किस तरह से अगर प्राइवेट होस्पिटल को और लेब को अगर स्विक्रिती मिलती है कोरोना टेस्ट की तो यह शहर के लिए भी अच्छा साबित होने वाला है और साथ ही एक और नई बात कि यदि आप सेनेटाइजेशन करते हैं अपने हाथ को बार-बा हैं और अतिया आवश्चक होता है उस समय आप सेनेटाइजर्स का उपयोग करें फिलाल अभिशेक जोशी को कैमरा परसंग जौन परमार के साथ दीजिए इजाज़त नमस्कार